हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study पर। जैसा कि आप लोग यहां पर देख रहे हैं, सेमेस्टर की जो परीक्षाएं हैं वो पंद्रह जून से शुरू हो रही हैं, ठीक है। पंद्रह जून से सेमेस्टर की परीक्षाएं शुरू हो रही हैं। जैसा कि बताया भी गया था कि तीस जून तक कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, कोई भी कॉलेज नहीं खुलेंगे, लेकिन फिर ये एग्ज़ाम कैसा, ठीक है, क्योंकि आपको पता है जो आपके एग्ज़ाम हैं वो अब जुलाई में कंफर्म होंगे, जुलाई में ही होंगे। तो यहाँ पर क्या है ये, ठीक है, तो यहाँ पर सेमेस्टर की जो परीक्षाएँ हैं वो पंद्रह जून से होंगी। चलिए देखते हैं कौन सी परीक्षाएँ होंगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, IT में बी टेक, एम टेक अंतिम सेमेस्टर के प्रयोगात्मक परीक्षाएं, प्रोजेक्ट कार्य ऑनलाइन वाइवा आठ जून से बारह जून तक पूरा होगा और पंद्रह से उन्नीस जून तक सेमेस्टर की परीक्षाएं जो हैं वो करा ली जाएंगी, ठीक है, यहाँ पर बताया गया है। और उसके बाद यहाँ पर जो डीएलएड वाले छात्र भी कह रहे थे कि बगैर परीक्षा प्रमोट करने की मांग पर अड़े छात्र, ठीक है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में बगैर परीक्षा के प्रमोट कराने की मांग पर थमके का नाम नहीं ले रही है, थमने का नाम नहीं ले रही है। समाजवादी छात्र सभा के पूर्व पदाधिकारियों की ऑनलाइन आपात बैठक शुक्रवार को पूर्व संघ सदस्य अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह यादव की अध्यक्षता में हुई थी, ठीक है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि हमें बगैर परीक्षा के प्रमोट कर दिया जाए, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा अब संभव नहीं है आपके डीएलएड एग्ज़ाम में, ठीक है। ये तो हो गई सब वार्षिक परीक्षाएं हो गई, ठीक है, लेकिन वहाँ पर भी नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि जो आपका डीएलएड एग्ज़ाम है उसमें प्रमोट नहीं किया जाएगा डायरेक्टली, ठीक है। ये आप लोग सोच के मत बैठिए कि हाँ भाई प्रमोट कर दिया जाएगा और हमें एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा पड़ेगा और हम पढ़ने से बच जाएंगे, ठीक है। अगर पढ़ने से बचने के लिए आए हैं तब आप डीएलएड एग्ज़ाम क्यों कर रहे हैं, डीएलएड क्यों कर रहे हैं, ठीक है। डीएलएड कर रहे हैं यानी कस के मेहनत करिए, आप किस लिए आए हैं, किस कारण से आए हैं, सब कुछ आपको पता है, बताने की ज़रूरत नहीं है कि डीएलएड में आपने एडमिशन दाखिला क्यों लिया है, ठीक है, बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, सभी को पता है कि हाँ क्यों लिया गया है दाखिला, ठीक है। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं आप लोग, ऑनलाइन परीक्षा शुरू, ठीक है, ऑनलाइन परीक्षाएं जो हैं वो शुरू हो गई हैं। परीक्षाएं हालांकि सोलह जो, जो विश्वविद्यालय लखनऊ की परीक्षाएं हैं वो सोलह जुलाई से होंगी। इससे पहले संबंधित संस्थान नेशनल परीक्षाएं कराती हैं, ठीक है, नेशनल परीक्षाएं जो हैं कराती हैं। इससे संबंधित जो संस्थान है वो सेशनल परीक्षाएं कराती हैं। शंभूनाथ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के सभी संस्थानों ने सेशनल परीक्षाएं ऑनलाइन शुरू कर दी हैं। इस परीक्षा संस्थान में शिक्षकों द्वारा निर्मित सॉफ्टवेयर पर कराई जा रही हैं। इससे छात्र घर में रहकर परीक्षा दे सकेंगे और यह परीक्षा विभिन्न चरणों में बीस मई से पाँच जून तक चलेंगी। संस्थान के निदेशक डॉक्टर आर के सिंह ने बताया है कि जब से लॉकडाउन हुआ है तब से ऑनलाइन पढ़ाई भी करा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप बात निकल के आती है कि जितने भी कॉलेज हैं, जितने भी रुकी हुई परीक्षाएं हैं, वो धीरे धीरे अपना परीक्षाएं कराना स्टार्ट कर दी गई हैं। और इससे स्पष्ट यही होता है कि आपका भी जो एग्ज़ाम है वो अब इस पे आधारित नहीं होगा, यानी बगैर परीक्षा प्रमोट करने की मांग जो आप लोग कर रहे हैं, जो भी स्टूडेंट कर रहे हैं कि डीएलएड में भी होना चाहिए, तो ये डीएलएड में मान्य नहीं होगा। डीएलएड में आपका एग्ज़ाम करवाया जाएगा, भले ही थोड़े क्वेश्चनों का करवाया जाएगा, लेकिन एग्ज़ाम ज़रूर करवाया जाएगा। और जो टाइम आपके पास बचा है वो मात्र वन मंथ का टाइम बचा है। वन मंथ में आपको क्या क्या करना है सब कुछ आप देख लेना, क्योंकि आपको पता है कि जितने भी परीक्षाएं हैं वो स्टार्ट कर दी गई हैं। और साथ में यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट सेकंड सेमेस्टर की तैयारी इस टाइम ज़ोर तोड़ से कर रहे थे वो अपने थोड़े से धीमी कर दे, वरना बाद में वो पछताएंगे। जब परीक्षा सर पे आ जाएगी तब उनका रिवीजन होगा, तब उनका रिवीजन अच्छे से नहीं हो पाएगा। यानी जून भर का टाइम आपके पास बचा है, देन उसके बाद जुलाई में एग्ज़ाम होगा आप सभी का, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि अब जो आपका एग्ज़ाम है वो जुलाई में हो जाएगा, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और बस अब मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप रिवीजन नहीं कर रहे हैं तो रिवीजन शुरू कर दीजिए, ये मेरा आप कहना मान लीजिए, वरना आप पछताएंगे, क्योंकि ये है तो एग्ज़ाम ज़रूर हो जाएगा अब जुलाई में, ठीक है दोस्तों। तो ये थे आप सभी के लिए बिग अपडेट जो आपके साथ शेयर करनी थी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ कुछ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तब तक के लिए थैंक यू सो, जय हिंद जय भारत। मिलते हैं फिर नए नेक्स्ट वीडियो के साथ।